हेलो एवरीवन, मेरा नाम Anju Verma है और आप ये वीडियो देख रहे हैं चैनल SRC लर्निंग के अंदर। तो वेलकम टू आवर चैनल. देखिए, आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप एक बिगिनर हो, TALLY स्टार्टिंग स्टार्टिंग है आपका, पढ़ रहे हो, या फिर आप TALLY में एक्सपीरियंसड हो, अच्छे से उसको समझ चुके हो, मेरे हिसाब से ये दोनों ही लेवल के स्टूडेंट्स के लिए या वर्किंग लेवल के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन है ये। तो इसमें क्या है, बेसिकली हम जस्ट एक छोटा सा टॉपिक कवर कर रहे हैं इस सेशन में कि जब हम कंपनी क्रिएट करते हैं स्टार्टिंग में तो उसे हम किस तरीके से बना सकते हैं कंपनी क्रिएशन को, और उसमें PASSWORD का क्या रोल रहता है और हम उसको कैसे बना सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं। तो हम ये समझेंगे कि बेसिकली हम कंपनी किस तरीके से बना सकते हैं। तो कंपनी क्रिएशन तो वेरी सिंपल है, आप लोग जैसे समझते हैं ऑलरेडी कि कंपनी सबसे फर्स्ट स्टेप ही TALLY.ERP 9 के अंदर या किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर होता है कि आपको एक कंपनी पहले क्रिएट करनी पड़ती है, देन आप उसके अंदर जो भी काम मेंटेन करना है, लेजर्स है, वाउचर्स है, एनीथिंग आप उसमें काम कर सकते हो। पर जब आप कंपनी क्रिएट करते हो तो आपको PASSWORD मांगे जाते हैं, तो आप उस कंपनी को कैसे लॉक कर सकते हो, उसमें कैसे PASSWORD लगा सकते हो, बस यही इस सेशन का, इस वीडियो का टॉपिक है। इतना सा टॉपिक है कि कंपनी में आप PASSWORD किस तरह से लगा सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली कंपनी जो प्रिपेयर होती है उसमें जो पासवर्ड्स पूछे जाते हैं या लगाए जाते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, दो टाइप्स के होते हैं। एक का नाम है सिक्योरिटी कंट्रोल, एक का नाम है TALLY Vault PASSWORD। वैसे हम कंपनी तीन तरह से बना सकते हैं, हम कोई भी PASSWORD ना लगाएँ ऐसे भी बना सकते हैं, और हम TALLY Vault के साथ भी बना सकते हैं, एंड हम सिक्योरिटी कंट्रोल के साथ भी बना सकते हैं। और ऑल्सो हम ऐसे भी बना सकते हैं जिसमें हम डबल सिक्योरिटी मतलब TALLY Vault and security control दोनों ही पासवर्ड्स का इस्तेमाल कर सकें, ऐसे भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग यहाँ देखते हैं PASSWORD पहला जो बेसिक PASSWORD है जिसका नाम है सिक्योरिटी कंट्रोल। सिक्योरिटी कंट्रोल क्या है कि जब आप कंपनी क्रिएट करते हैं तो आपसे जो PASSWORD मांगे जाते हैं कि लॉक कर लीजिए कंपनी, उसके लिए वो सबसे बेसिक PASSWORD होता है जिसका नाम है सिक्योरिटी कंट्रोल। आपके राइट हैंड साइड में जब कंपनी क्रिएशन के पेज पे आप पहुँच जाते हो तो राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन आ रहा है सिक्योरिटी कंट्रोल का, मैं उसी की बात कर रही हूँ। सिक्योरिटी कंट्रोल या TALLY Vault जो भी PASSWORD है, आपको ये मालूम है ना कि ये PASSWORD क्यों लगाया जाता है कंपनीज में, कि कंपनीज का डेटा हैक ना हो सके या किसी और को इन्फॉर्मेशन ना मिल सके, हमारी इन्फॉर्मेशन सिर्फ हमें ही, हम तक ही सिक्योर्ड रहे। तो जो अकाउंटेंट है या जो एक सीनियर पर्सन हैं या ऑनर्स हैं उन्हीं के पास ये पासवर्ड्स रहें, सो दैट कि कोई हैक ना कर सके, कोई डेटा देख ना सके, ठीक है। तो उसके लिए PASSWORD बेसिकली लगाए जाते हैं। तो पहला PASSWORD हम देख रहे हैं सिक्योरिटी कंट्रोल। सिक्योरिटी कंट्रोल बिल्कुल बेसिक PASSWORD है, बिल्कुल बेसिक, जैसे आप अपने फोन्स में, अपने लैपटॉप्स में लगाते हैं PASSWORD, अपनी ईमेल आईडी पे लगाते हैं, लाइक वैसे ही ये PASSWORD है कि जब भी आप एक कंपनी क्रिएट करो तो आप एक सिक्योरिटी कंट्रोल के रूप में एक एडमिनिस्ट्रेशन नेम, मतलब कि एक एडमिन नेम और एक PASSWORD, मतलब एक एडमिन नेम मतलब यूजर, यूजर नेम एंड एक password आप ये सेट कर दीजिए। अब उसके बाद जब भी आप कंपनी बार बार ओपन करेंगे या कोई भी ओपन करेगा तो उसको एक यूजर नेम और एक password, ये दो चीजें, ये दो ऑप्शंस फिल करनी पड़ेगी तो ही वो उसको ओपन कर पाएगा। वेरी सिंपल। तो मैंने एक कंपनी बनाई, जैसे मैंने एक SRC Education नाम से कंपनी क्रिएट कर दी, जिसमें मैंने जो भी डिटेलिंग थी मेरी मैंने वो फिल कर दी। मान लीजिए B thirty three ground floor Vikas Marg, ठीक है, LAXMI NAGAR and न्यू Delhi, जो भी डिटेलिंग है इसकी आप फिल कर देंगे। Country is India and state is Delhi, तो ये सेलेक्ट कर लिया मैंने अपने ऑप्शंस में जो, जो साइड में आ रहे हैं। पिन कोड डाला, फोन नंबर डाला, जाहिर सी बात है जो भी फोन नंबर होगा वो हम यहाँ डाल देंगे, लैंडलाइन नंबर जो भी होगा, मोबाइल नंबर होगा nine eight double one six three one double five seven, जो भी आपका नंबर है या जो भी डिटेलिंग है आप यहाँ फिल कर देंगे। ईमेल आईडी, वेबसाइट डाल देंगे, W W W dot S R C education dot in. तो जो भी इस तरह से आपकी फर्म की डिटेल है वो फिल करने के बाद फाइनेंशियल ईयर हमारी फर्स्ट अप्रैल होती है, जो भी आपका फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो रहा होगा आप यहाँ पुट कर दीजिएगा। बिगनिंग डेट भी सेम आएगी। अब दो सिक्योरिटी कंट्रोल्स में आपको दो password मांगे जाएंगे, एक TALLY Vault password और एक सिक्योरिटी कंट्रोल। अभी जो हम कवर अप कर रहे हैं वो सिक्योरिटी कंट्रोल कर रहे हैं, जो कि एक बहुत बेस password है, ठीक है। तो आइए उसको देखते हैं जरा। यस करेंगे उस पर। उसके लिए TALLY Vault password को आप ऐसे ही खाली एंटर कर दीजिए तो वो स्किप हो जाएगा अपने आप, क्योंकि हम सिक्योरिटी कंट्रोल कवर कर रहे हैं। उसको यस करेंगे और यहाँ पे आपको यस करते ही एडमिनिस्ट्रेशन नेम और password डालने को बोलेगा। तो कोई भी जैसा भी आपको सूट कर रहा है अपनी कंपनी के मुताबिक, एक एडमिनिस्ट्रेशन नेम मतलब कि यूजर नेम और एक password ये सेट कर दीजिए। ये अल्फा न्यूमेरिक कोई भी चलेगा, कोई भी आप ले सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने लिया, मैंने जो यूजर नेम लगाया वो लगाया S R C E D U, इस तरह से मैंने डाला S R C E D U. आपका जो बेसिकली स्पेलिंग है वो और बेसिकली जो कैप्स लॉक और ऑफ और ऑन है उसका ध्यान रखिएगा। S R C E D U मैंने ये एडमिनिस्ट्रेशन नेम सेट किया और password मैंने सेट किया six five four three two one, ऐसे ही मैंने सेट कर दिया अपने तरीके से, अपनी फर्म के हिसाब से। Repeat password again six five four three two one, ठीक है। जैसे आप इसको सेट करते हैं या सेव करके एंटर करते हैं ना, तो आपको एक ऑप्शन देता है TALLY की तरफ से, वार्निंग बोलते हैं इसको। ये वार्निंग होती है, ये कहते हैं forgetting your password will render your data inaccessible.
आप अपना password कभी भी भूलिएगा नहीं, क्योंकि फॉरगेट करने का ऑप्शन TALLY के अंदर नहीं बनाया गया है कि अगर आप password भूल जाओ और आपको वापस से उसकी रिकवरी मिल जाए, इस तरीके का कोई ऑप्शन अभी तक नहीं बना है। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप password लगा रहे हो, लगा तो रहे हो, पर आप उसको याद रखना ये आपकी ज़िम्मेदारी है, ठीक है। एंटर कर देंगे इसको, वार्निंग से पढ़ने के लिए है ये, एंटर कर दीजिए। और बाकी डिटेलिंग जो भी है ये दोनों नो रहेंगे, और ये डिटेल बेसिक इन्फॉर्मेशन है अबाउट द करेंसी, मैंने इसको सेव कर दिया। हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ सिर्फ password पे है। सेव कराया इसको, एक्सेप्ट। तो एक्सेप्ट करते वक्त ऑब्वियसली जब TALLY में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये कि TALLY के अंदर जब आप एक कंपनी क्रिएट करते हैं तो क्रिएट करते करते हैंड टू हैंड उसको ओपन करने की परमिशन देता है आपको। कंपनी क्रिएट ऑलरेडी हो चुकी है, अब आपको ओपन करने के लिए परमिशन ले रहा है। तो नेम ऑफ यूजर में मैंने जो भी सेट किया था S R C E D U, ये मैंने सेट किया, and password is six five four three two one. इस तरह से अगर मेरा password ओके होगा तो वो अपने आप ही ओपन कर जाएगा। लेफ्ट साइड में आपके नाम आ जाएगा कंपनी का और राइट साइड में उसका गेटवे ऑफ TALLY आ जाएगा। ये कंपनी ओपन मानी जाएगी। अगर आपको इसको क्लोज करना है तो आप इसे शट कर देंगे, ठीक है। तो ये था सिक्योरिटी कंट्रोल के साथ कैसे बनाया आपने कंपनी। अब मैं इसको शट करके इसका इफेक्ट दिखाती हूँ आपको। शट किया मैंने ऑल्ट एफ वन से, शट कर दिया। सेलेक्ट कंपनी में अब जब आप इसको ढूंढेंगे तो ये कंपनी आपको इजीली दिखाई देगी। हमने बनाई थी SRC education के नाम से, तो सेलेक्ट कंपनी में जब मैंने SRC education पे क्लिक किया तो ये फर्म मुझे नजर आएगी। बेसिकली मेरे लिए समझना इजी है कि मेरे लिए कौन सी कंपनी थी ये। तो मेरे लिए ये कंपनी थी basically this one, SRC education, ठीक है। मैं ओपन करके दिखाती हूँ आपको। SRC education enter, और हमने password लगाया था S R C E D U and password इसका था six five four three two one. तो ये ओपन कर जाएगा। ये मुझे कैसे पता चला बाय द वे, क्योंकि जब आप स्पेलिंग अगर एक से ज़्यादा सेम स्पेलिंग की सेम नाम की कंपनीज होती है तो उसमें लास्ट वाली जो कंपनी होती है वो रिसेंटली बनाई गई होती है। तो मैंने उससे पहचान की कि SRC education करके जो मेरी ये वाली कंपनी है बेसिकली ये हमारी है कैपिटल लेटर्स में, ठीक है। तो बेसिकली ये इफेक्ट मुझे ये दिखाना था कि जैसे हमने कंपनी बना दी तो सेलेक्ट कंपनी में जब उसको हमने ढूंढा तो वो हमें बाय नेम टाइप हो गई और सर्च भी हो गई, बट ओपन नहीं हुई। इसका मतलब ये password ऐसा है कि लगा तो दिया है पर कोई भी पर्सन इसको सीन कर सकता है कि कंपनी बेसिकली है, एग्जिस्ट करती है, कहाँ पे है, क्या कोड है उसका, वो तो देख सकती है, पर इसको कोई ओपन नहीं कर सकता विदाउट password डाले, ठीक है। तो इसको बोलते हैं सिक्योरिटी कंट्रोल। इसी तरह से ये वाला जो password है इसमें और एक फायदा है इसका कि ये इजीली चेंज हो सकता है। अगर आप पहले शुरुआत में कंपनी बनाते वक्त आप नहीं लगा पाए थे तो उसको ऑल्टर में जाके फिर से लगाया जा सकता है, या आपने लगाया हुआ है अब आपको नहीं चाहिए, आपको रिमूव करना है इसको कंपनी में से, तो आप रिमूव भी कर सकते हैं, इसको हटाया भी जा सकता है।
या अगर आपको चेंज करना है, क्योंकि password किसी को पता चल गया, अब आप उसको नया password डालना चाहते हैं पुराना हटा के, तो वो भी हम कर सकते हैं। तो सिक्योरिटी कंट्रोल में ये ईजी एक्सेस है कि इसमें कंफर्टेबिलिटी है कि आप इसको बार बार चेंज करना, हटाना या लगाना कर सकते हैं। एक सेकेंड password पे अब हम आते हैं। ये तो बात हुई सिक्योरिटी कंट्रोल की। अब बात करते हैं Tally Vault password की। Second password is Tally Vault. Tally Vault password भी जब आप कंपनी क्रिएट करते हैं तब आपको पूछा जाता है Tally Vault password, जो सिक्योरिटी कंट्रोल ऑप्शन में उसके ऊपर आ रहा है Tally Vault password right side में। ये एक थोड़ा सा हैवी सिक्योरिटी होती है क्योंकि ये माना जाता है कि सिक्योरिटी कंट्रोल जिस कंपनी में लगता है वो कंपनी दिख जाती है तो कोई भी इजीली उसको हैक कर सकता है या उसका यूज कर सकता है बहुत एक्स्ट्रा लेवल पे, मतलब कि बहुत अगर हैक करना उसको आता है या उसको टेक्निक पता है तो तो हमें उससे बचाने के लिए, मतलब जो भी रीजन है, हमें उससे बचाने के लिए हमें क्या करना है, हमें ऐसा password लगाना है कि कंपनी ही ना दिखे उसको। जब कंपनी ही शो नहीं होगी तो ये कोई पहचान नहीं कर पाएगा कि हमारी कंपनी का पर्टिकुलर उस कंपनी का कोड क्या है। तो देखिए उसको कैसे लगाते हैं। मैंने एक बनाया कंपनी टी I P limited, कोई भी कंपनी मैंने ऐसे बना दी जो मेरी कंपनी रफ कंपनी है, इंडिया Delhi जो भी इसकी डिटेलिंग थी वो मैंने पुटअप किया, फिल किया सारी डिटेल। अब Tally Vault password पे पहुंचे। Tally Vault password मैंने लगाया कोई भी, जैसे मैंने लगाया A B C D one two three, again repeat A B C D one two three, ये मैंने password लगाया। आप कोई भी अल्फा न्यूमेरिक या अल्फा न्यूमेरिक का जोड़, कोई भी password किसी भी तरह से सेट कर सकते हो आप, ठीक है। इसमें कोई अल्फा न्यूमेरिक का चक्कर नहीं है कि इतने ही डिजिट्स होने चाहिए, ये भी कोई परफेक्शन नहीं चाहिए इसके अंदर। सिक्योरिटी कंट्रोल ऑब्वियसली मैंने नो रखा क्योंकि मैं Tally Vault के साथ बना रही हूँ। इसे मैंने सेव कराया। अगेन वो कंपनी ओपन करने की परमिशन देगा आपको, तो आप उसको password बताओगे जो आपने अभी भी सेट किया है, A B C D one two three. इस तरह से मेरी कंपनी ओपन हो जाएगी। बट अब इसमें और सिक्योरिटी कंट्रोल में क्या फर्क है मैं दिखाती हूँ आपको। ऑल्ट एफ थ्री करके मैं कंपनी इन्फो पे आ गई हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे कंपनी इन्फो के अंदर डिटेल दिखानी है। देखो डिफरेंस नंबर वन कि जिस कंपनी में सिक्योरिटी कंट्रोल लगाया था वो कंपनी का नेम सेलेक्ट कंपनी में शो हो रहा था, बट जिस कंपनी में Tally Vault लगाया है उस कंपनी का नाम सेलेक्ट कंपनी में शो नहीं होगा। एक कोड से पहचान करनी पड़ेगी आपको। स्टार स्टार करके कंपनी आएगी, देखिए सेलेक्ट कंपनी के अंदर देखेंगे, ये देखिए अगर मैं टी I P type करती हूँ तो टी I P नाम की कोई कंपनी यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती है, है ही नहीं, नहीं तो वो उसके उस तक हमें पहुंचा देता। तो ऐसी कोई कंपनी यहाँ नहीं है। तो बेसिकली इनमें से कोई एक कंपनी है हमारी, ये जो देख रहे हैं, देख पा रहे हैं आप, इनमें से एक कंपनी हमारी है, ठीक है। तो वो हमें कोड से पहचान करनी होगी, ऑब्वियसली कोड हमें पता होगा, तो कोई कोई भी स्मार्ट हैकर होगा वो टाइप करेगा नाम, उसको नाम दिखेगा ही नहीं और वो कंफ्यूज हो जाएगा इस लिस्ट में से कि हमारी कंपनी टीआईपी नाम से कौन सी थी, तो उसका काम जो वो चाहता था वो उसका नहीं हो पाएगा सिंपली, ठीक है। तो इसके लिए अगर आपको देखना हो कि आपकी कंपनी कौन सी है, ये तो हो गया हैकर की बात, पर हमें तो पता होना चाहिए हमारी कंपनी कौन सी है। तो अगर वो चीज आपको देखनी हुई हो तो उसके लिए आपका पास, आपके पास एक ऑप्शन है कि आप ऑल्टर में तुरंत चले जाइए, यहाँ पर आपको दिखाई देगा, नजर आएगा उसका सामने कोड 10180। ये कोड है बेसिकली जो कंपनी स्टार्ट करते वक्त ही ओनली उसी टाइम पर आता है। तो आप ध्यान रखिएगा कि उसी टाइम पे तुरंत आप इसको देख लीजिएगा, इसका कोड है 10180, ठीक है। सो दैट अगर आप इसको कंपनी को शट भी करते हो और दोबारा ओपन करते हो तो आपको कोड आपको पता होगा, आप इजीली ओपन कर पाओगे। डिफरेंस नंबर वन तो ये था। सेकंड डिफरेंस कि जब आप password लगाते हैं तो सिक्योरिटी कंट्रोल password लगाते टाइम, सिक्योरिटी कंट्रोल password लगाते टाइम आपको दो चीजें पूछता है, एक यूजर नेम और एक password. बट TallyVault लगाते वक्त सिर्फ password पूछता है, यूजर नेम की वहां जरूरत नहीं होती है, ठीक है। ये दो डिफरेंसेस हो गए। डिफरेंस नंबर थ्री, जब आपको सिक्योरिटी कंट्रोल का password चेंज करना होता है तो इजी एक्सेस है, आप ऑल्टर में आकर के सिक्योरिटी कंट्रोल password यहाँ से चेंज कर सकते हो, राइट साइड से, आपकी स्क्रीन के राइट साइड में जो सिक्योरिटी कंट्रोल कॉलम है वहां से। तो वहां से आप उसको चेंज कर सकते हो। किसी कंपनी में नहीं लगा था आप लगा सकते हो, पहले लगा था आप हटा सकते हो, ये इजी एक्सेस आप उसके साथ कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। बट TallyVault का ऑप्शन ऑल्टर में दोबारा नहीं आता है, तो यहाँ से आप TallyVault password चेंज या लगाना हटाना नहीं कर सकते उसके साथ। तो TallyVault का ऑप्शन इन्होंने अलग से दिया है हमें स्पेसिफिकली, जो कि बाहर ऑल्टर के नीचे आ रहा है, आएगा ऑल्ट एफ थ्री कंपनी इन्फो बे। तो यहाँ से आप चेंज TallyVault के अंदर जा करके करंट password डालकर न्यू password डालकर इसको चेंज कर लेते हो। बट एक यहाँ पर बात होती है कि जब आप TallyVault password को चेंज करते हो तो आपने करंट password डाला और उसके बाद आपने न्यू password लगाया है। न्यू password मैंने लगाया है nine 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 nine, five times nine, again five times nine. तो ये एक काम ये करेगा कि ये कंपनी का password चेंज करने के साथ साथ हमारी कंपनी ही पूरी चेंज कर देगा। ये उसका इंटरनल फंक्शंस है, ये इंटरनल उसका काम है, वो एक छोटा सा पार्ट है कि आप जब इसको चेंज करते हो तो एक नया कोड दे देता है। अब 10181 से आप नॉर्मली कंपनी को रन करोगे, 10180 को आप क्लोज कर दोगे या डिलीट कर दोगे, ठीक है। वो डिलीट करना सबको पता है, कंपनी इन्फो में ऑल्टर में जाके ऑल्ट डी से उसको डिलीट कर दोगे, अब आपके वो किसी काम की नहीं रही, अब आपके ये काम की है। तो इस तरीके से ये दो password थे। आप एक कंपनी में डबल password दोनों password भी लगा सकते हो और एक कंपनी बिना password के भी लगा सकते हो। इसी तरीके से हम कंपनी क्रिएट करते हैं विद password. सो, इसी तरह से आप हमारे चैनल को देखते रहिए, वीडियोस देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। अगर आपको कोई भी डाउट लगता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, सो that हम उसके डाउट क्लियर कर सकें अगली वीडियोस में। Thank you so much.